Four plus root two को number line पे रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले स्केल की सहायता से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और अब इसे इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। कंपास की सहायता से इसे इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना। सबसे पहले स्टार्टिंग में एक जीरो ले लेंगे और उस पर कंपास के निडल को रखकर इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। One part, two part, three part, four part and five part, six part, seven parts. अब इसके दोनों साइड में एरो मार्क कर देंगे और इस number line पे नंबर रिप्रेजेंट कर देंगे। One, two, three, four, five, six and seven. अब कंपास की सहायता से जहाँ पे फोर है वहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है। इस तरह से। और इस पे सेम रेडियस से दो कट लगाना है और फिर इस दोनों कट पे रखकर ऊपर की तरफ कट करना है, जिससे कि 90 डिग्री ड्रॉ होगा। अब स्केल की हेल्प से फोर वाले मार्क और कट वाले मार्क को ज्वाइन करना है, जिससे ये परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ हो जाएगा। अब इस परपेंडिकुलर लाइन पे वन यूनिट कंपास पे लेकर कट करेंगे। जीरो और वन के बीच का जो डिस्टेंस है वो वन यूनिट होगा। आप चाहे तो टू और थ्री के बीच का भी डिस्टेंस ले सकते हैं और फिर उसे परपेंडिकुलर लाइन पे रख कर कट करना है। ये देखिए यहाँ पे ये कट आया, सेम पहले वाले कट पे है। तो चलिए कोई बात नहीं, इस पर ध्यान से उसे थ्री से ज्वाइन करेंगे, थोड़ा केयरफुली करना है। अब ये एक ट्रायंगल बन गया जिसमें ये वाला एंगल 90 डिग्री है और इसका परपेंडिकुलर वन यूनिट हुआ और बेस भी वन यूनिट हुआ। अब यदि पाइथागोरस थ्योरम से इसे कैलकुलेट करेंगे तो इसका हाइपोटेनस root two आएगा। तो अब root two को कंपास के हेल्प से मेजर करेंगे और उस लेंथ को कंपास पे लेकर और फिर फोर पे रखेंगे और फोर पे रखने के बाद उस number line को कट करना है, जिससे कि ये four plus root two draw हो जाएगा। ये यहाँ पे फोर प्लस root two आ गया। इसे एरो देकर ऊपर में लिख देते हैं फोर प्लस root two. तो ये number line पे रिप्रेजेंट हो गया। Okay, thank you for watching the video.